हेलो एवरीवन, आज मैं आपको ऐसी पांच टिप्स बताऊंगा जो Warren Buffett ने बताई हुई है, जो आपको शेयर मार्केट में जमकर पैसा छापने में बहुत ही काम आएगी। सो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। फ्रेंड्स, पिछले कुछ हफ्तों से शेयर बाज़ार में शानदार तेज़ी देखने को मिल रही है। किसी किसी दिन गिरावट भी आई तो भी कोई बात नहीं, क्योंकि अगले कुछ ही दिनों में बाज़ार फिर से नई ऊंचाइयों को छूने लगता है। आए दिन शेयर बाज़ार में ऑल टाइम हाई का रिकॉर्ड बन रहा है। ऐसे में बहुत सारे लोग डीमेट अकाउंट भी खुलवा रहे हैं ताकि वह भी शेयर मार्केट में अपनी किस्मत आजमा सके। शेयर बाज़ार में निवेश करने वाला हर शख्स Warren Buffett को ज़रूर जानता है। पहली बात, जब सब लालची हो जाए तो डरो, जब सब डरे तो लालची हो जाओ। कोरोना काल में यूं लगा मानो लोगों ने Warren Buffett की इस टिप्स को खूब फॉलो किया। तभी तो जब अर्थव्यवस्था कोरोना की गिरफ्त में थी और हर कोई डरा हुआ था, यहाँ तक कि एक पल के लिए शेयर मार्केट भी डरकर काफ़ी गिर गया, तब निवेशक लालची हो गए। उन्होंने शेयर मार्केट में इतना निवेश किया कि अब हर रोज़ नया रिकॉर्ड बन रहा है। तीस दिसंबर तक डीमेट अकाउंट की संख्या काफ़ी बढ़ने लगी थी। यहाँ तक कि 2020 में ही 1.28 करोड़ नए निवेशक शेयर बाजार से जुट गए थे। दूसरी टिप्स, भले ही स्टॉक्स हो या स्टॉक्स, मैं क्वालिटी ही खरीदता हूँ जब उनके दाम कम होते हैं। Warren Buffett सिर्फ क्वालिटी स्टॉक्स ही खरीदने में भरोसा रखते हैं, क्योंकि उनका मानना है कि क्वालिटी चाहिए तो दाम चुकाना होगा। साथ ही क्वालिटी स्टॉक्स से शानदार रिटर्न मिलता है। कोरोना काल में वायरस के डर से करीब 180 अच्छे स्टॉक्स में शुरुआती तीन महीनों में ही 50 फीसदी तक की गिरावट देखी गई। वहीं करीब 300 स्टॉक्स में मार्च तक 40 फीसदी तक की गिरावट आ गई। बेहद कम कीमत पर अच्छे स्टॉक्स खरीदने का ये बहुत ही शानदार मौका था, जिससे निवेशकों ने खूब पैसा बनाया। फ्रेंड्स, अब तीसरी बात, मौका अचानक ही आता है तो जब सोने की बारिश हो तो अपनी बाल्टियाँ निकाल ले। जब मौका मिले तो उसे छोड़ना नहीं चाहिए। एक दो नहीं बल्कि सेंसेक्स के 260 शेयर्स की कीमत अभी तक दो गुनी हो गई है। इस दौरान बावन हफ्तों के सबसे निचले स्तर पर जिन लोगों ने शेयर खरीदे थे उन्होंने तगड़ा मुनाफा कमाया है। इस लिस्ट में लार्ज कैप से लेकर मिड कैप और स्मॉल कैप से लेकर सारे शेयर शामिल है। इंडसइंड बैंक ने दो सौ अट्ठासी फीसदी का रिटर्न दिया। बजाज फाइनेंस एक सौ इक्यानवे फीसदी ज़्यादा। इसी तरह Tata Motors, J S W Steel, Mahindra and Mahindra, Hindalco और टाटा स्टील जैसे शेयरों में 150 से लेकर 180 फीसदी तक का रिटर्न दिया। फ्रेंड्स, अब चौथी टिप्स, शेयर बाजार इस तरह डिजाइन किया गया है कि ये एक्टिव लोगों से पैसा सब्र करने वालों तक ट्रांसफ़र करता है। अगर शेयर बाजार को देखें तो जो लोग सब्र करके बैठते हैं उन्हें शेयर बाजार में फ़ायदा ही होता है। जनवरी में सेंसेक्स इकतालीस हज़ार का ऑल टाइम हाई हुआ था, जिसके बाद मार्च में पच्चीस हज़ार तक के स्तर को जा गिरा था। लेकिन इसके बावजूद इसमें सब्र करने वालों ने खूब पैसा कमाया था, क्योंकि अभी शेयर बाजार 47,800 के भी ऊपर जा चुका है। कोरोना काल में तेज़ी से शेयर बाजार में पैसा लगाने वाले बड़े हैं, जिनमें अधिकतम निवेशक नहीं बल्कि ट्रेडर है, जो जल्दी जल्दी मुनाफा कमाते हैं और नुकसान झेलते हैं और बाजार से निकल जाते हैं। फ्रेंड्स, अब पांचवी और सबसे आखिरी टिप्स, अगर आप निवेश नहीं कर रहे हैं तो आप गलती कर रहे हैं। Warren Buffett कहते हैं कि समय के साथ साथ चीज़ों की भी कीमत बढ़ती जाती है, महंगाई भी लगातार बढ़ रही है। ऐसे में आज आप कुछ पैसों में जो चीज़ खरीद सकते हो, कुछ साल बाद वही चीज़ उतने पैसों में नहीं खरीद सकते, क्योंकि इन्फ्लेशन लगातार चेंज होता रहता है। ऐसे में निवेश करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि समय के साथ साथ आप अपना निवेश भी बढ़ाते जाओ, सो आप महंगाई को भी फ्यूचर में मात दे सको। और कोरोना काल में तो निवेशकों ने खूब पैसा कमाया है। सो फ्रेंड्स, आशा रखता हूँ आज की मेरी वीडियो आपको बहुत ही पसंद आई होगी और इसी वीडियोस के अपडेट के लिए मेरे चैनल logical stocks को ज़रूर subscribe कीजिएगा और वीडियो पसंद आए हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। थैंक्स।